कर दो यह आठीच का कंवर है कि इसको इस्टल कैसे करना है और अज भी बताता हूं आपको कि जैसे खुलेंगे कंवर तो उसके अंदर अपको बैल्ड मिलेगा कि बैल्ड खुलेंगे तो यह पूरा एसेम्बली होगा सबसे पहले आप को सबसे पहले क्या कीजिए यह जुके को इसके क accord करना है कैसे को यह जैसे दो लेग को आप खाड़ा कर लिजिए उसके बाद उसके बीच में जोइन करने के लिए यह दिया रहता है तो यह दोनों को यह आप ऐसे दो चार स्कुरू लगा के माउंट कर दीजेगा और यह पोश्चन आपका राइट साइड पर होना चाहिए उनली इसमें एक स्कुरू लगा रहेगा एक होल दिया रहेगा ऐसे पूरा बेज असेमली पहने माउंट कर दीजेगा इसके बाद आपके यह जो स्कुरू है निकले हुए वो आपके वो लेग में फिट हो जाएंगे है ना तो इसी सेम साइड पर यह लेग के उपर इसको माउंट करना है ठीक है यह आपके यह ऐसे प्रॉपर फिटिंग हो जाएगा फिर इसमें यह नट बॉल्ट जो है वो टाइट कर देना है जाना बस यह एक चीज़ का ध्यान रखना है एक साइड पर एक ही आपका स्कुरू आएगा दूसरा आपको जो ऐसा वाला स्कुरू रहेगा वो यहा तका गाइड एसेंबली है यहां पहरे दो personnel है दोनों साइड पे रहेंगे आपको जिस साइड भी आपको गाइड डालना है उससाइडर कर सकते हैं कि सिये यो जो है यह आपका यहाँ पर मांट हो जाएगा इस तरह से दोनों क्लैम लगने के बाद आपके यह जो यह दो रोड है वो उसको इसके अंदर फिट कर देना है यह अगर चोटे स्क्रू भी निकलेंगे उसको आपको यह जो हॉल है उसमें डाल देना है उसके बाद यह दुनों क्लैम को फिट करना है उसके बाद यह जो आपका दुनों साइड पे माउंट हो जाएगा गाइड कि क्या तो यह आपका माउंट हो गया इसको आप अप डाउन कर सकते हैं यह आपका पूरा प्रोस्टीजर हो गया जितने भी नट पॉल्ड है सबको प्रॉपर टाइट करना जरूरी है